आज की वीडियो में कंपेयर करने वाले हैं दो रगड स्मार्ट वॉच को। ये आती है FireBolt की तरफ से FireBoltt Cobra और दूसरी आती है बोट की तरफ से Boat Wave Armour. इन दोनों स्मार्ट वॉच में आपको काफ़ी सारे सिमिलर फीचर्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पे आप लोगों को रगेड लुक भी देखने को मिलता है, तो इनका कंपैरिजन तो बनता ही था। तो चलते हैं फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, कौन सी स्मार्ट वॉच आप लोगों को लेनी चाहिए, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे और इसकी टेस्टिंग भी आप लोगों को मैं करके दिखाने वाला हूँ वीडियो में, तो एंड तक आप लोग बने रहना। उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। सबसे पहले बात करना चाहूँगा दोनों स्मार्ट वॉच के बिल्ड एंड डिज़ाइन के बारे में। दोनों स्मार्ट वॉच यहाँ पे रगड लुक के साथ आती है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी प्रोवाइड कर रही है कंपनी दोनों स्मार्ट वॉचेज में। दोनों स्मार्ट वॉचेज में मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड किया गया, बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट का यूज किया गया। इसके अलावा 22 mm का स्ट्रैप मिल जाता है दोनों स्मार्ट वॉच में और दोनों ही क्वालिटी यहाँ पे काफी बढ़िया देखने को मिलती है। बाकी इसके अलावा स्पीकर और माइक भी प्रोवाइड किया जाता है, जिसके थ्रू आप लोग ब्लूटूथ कॉलिंग यूज कर सकते हो दोनों स्मार्ट वॉचेज में। और साथ ही साथ आप लोगों को दोनों स्मार्ट वॉचेज में दो बटन प्रोवाइड किए गए। ऊपर वाले बटन को प्रेस करके आप लोग बैक जा सकते हो एंड वहीं नीचे वाले बटन को प्रेस करके आप लोग स्पोर्ट्स मोड में चले जाते हो। बाकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो यहाँ पे दोनों स्मार्ट वॉचेस काफी बढ़िया क्वालिटी के साथ आती है और FireBoltt Cobra की आप लोगों ने टेस्टिंग भी देखी होगी पिछली वीडियोज में, तो यहाँ पे काफी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी देखने को मिल जाती है। अब बात करेंगे दोनों स्मार्ट वॉचेस के फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले सिमिलर फीचर्स की बात करना चाहूंगा मैं। दोनों स्मार्ट वॉचेस ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ आती है, साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को वॉइस असिस्टेंट भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा हेल्थ ट्रैकिंग की बात करूं तो आप लोगों को SpO2, heart rate और स्लीप मॉनिटर जैसे काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे दोनों स्मार्ट वॉचेस में। और इसी के साथ साथ दोनों स्मार्ट वॉच में आप लोगों को फीमेल हेल्थ केयर का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बाकी आप लोग दोनों स्मार्ट वॉच में स्पोर्ट्स एक्टिविटी का रिकॉर्ड भी चेकआउट कर सकते हो। और बेसिक फीचर्स की बात करूं तो music control, camera control, weather forecast, stop watch, alarm, DND mode, find my phone और टॉर्च जैसे फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए दोनों स्मार्ट वॉचेस में। बाकी वाटर रेजिस्टेंस की बात भी कर लेते हैं तो आप लोगों को दोनों वॉच में IP68 की रेटिंग प्रोवाइड की गई है। बैटरी बैकअप की बात करूं तो दोनों वॉच में आप लोग कंपनी क्लेम करती है सेवन डेज का, बट मेरे अकॉर्डिंग आपको FireBoltt Cobra में तीन से चार दिन का बैटरी बैकअप आराम से देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग कॉलिंग का फीचर्स यहाँ पे यूज़ करते हो तो यहाँ पे आपको सिर्फ दो दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। वही बात करूँ बोट के बारे में तो इस वॉच में भी आप लोग आराम से दो से तीन दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। कॉलिंग के साथ ये स्मार्ट वॉच आपको सिर्फ एक दिन का बैटरी बैकअप देने वाली है। अब बात करेंगे डिफरेंट फीचर्स की, तो सबसे पहले FireBoltt Cobra की बात करना चाहूंगा। तो इस स्मार्ट वॉच में आप लोगों को 1.78 इंच की AMOLED plus always on display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी शार्प पंची कलर देखने को मिलता है स्मार्ट वॉच में। इस वॉच को आउटडोर में भी यूज़ करने पे आपको कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं आएगी विजिबिलिटी को लेके। और आप लोग यहाँ पे कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो और इसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया कलर एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है।
यहाँ पे थोड़ा ओवर सैचुरेशन देखने को मिलता है आपको FireBoltt Cobra में। इसी के साथ साथ आप लोग यहाँ पे 500 निट्स की ब्राइटनेस भी प्रोवाइड की गई है। आउटडोर इंडोर कहीं भी आप लोग यूज़ करते हो तो यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आती है। और इसके अलावा इस वॉच में आप लोग को बीपी मॉनिटर जैसे फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। वहीं बात करूँ स्पोर्ट्स मोड के बारे में तो आप लोग को FireBoltt Cobra में हंड्रेड प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं। डेली लाइफ में जितने भी यूजफुल स्पोर्ट्स मोड होते हैं वो सारे इस वॉच में आपको देखने को मिल जाएँगे। और सिर्फ़ इतना ही नहीं, इस वॉच में आप लोगों को कैलकुलेटर जैसे यूजफुल फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए, तो इसको आप लोग डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं बोट की, तो स्मार्ट वॉच में आप लोगों को 1.83 इंच की एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है। इस वॉच की भी डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया है, आउटडोर इंडोर कहीं भी आप लोग यूज़ करोगे तो विजिबिलिटी को लेकर दिक्कत तो नहीं आती है, बट यहाँ पर आप लोगों को एमोलेड या फिर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगी। और इसी के साथ साथ स्मार्ट वॉच में आप लोगों को स्क्रीन लॉक का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी बात करूँ स्पोर्ट्स मोड के बारे में तो इस वॉच में आप लोगों को ट्वेंटी प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं। तो यही थे इसके कुछ सिमिलर और डिफरेंट फीचर्स। अब बात करते हैं दोनों स्मार्ट वॉच के यूआई परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग खुद भी देख पा रहे हो काफ़ी स्मूथली वर्क करती है दोनों स्मार्ट वॉच की यूआई। FireBoltt Cobra को यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट मुझे वन मंथ हो चुके हैं और बोट को भी एक दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ मैं। दोनों स्मार्ट वॉच में मैंने लैग या फिर हैंग जैसा इशू फेस नहीं किया अभी तक, ऑलमोस्ट यहाँ पे सेम परफॉर्मेंस देती है। अब चलते हैं फटाफट दोनों स्मार्ट वॉच की एक्यूरेसी भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच ज़्यादा एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करती है हमें हार्ट रेट और एसपीओ2 के मामले में। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले एसपीओ2 टेस्ट किया दोनों स्मार्ट वॉच को पहन के, और आप लोग यहाँ पे खुद भी देख सकते हो सेम टू सेम रीडिंग चल रही है दोनों स्मार्ट वॉचेज में। और एट द एंड यहाँ पे जो ज़्यादा एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करती है वो है FireBoltt Cobra. एंड वही बात करूँ हार्ट रेट के बारे में तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोनों स्मार्ट वॉच काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर रही है, लेकिन कभी कभी आप लोगों को FireBoltt Cobra ज़्यादा एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करती है और कभी बोट प्रोवाइड करती है। एक्यूरेसी के मामले में यहाँ पे दोनों स्मार्ट वॉच काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करती है, बट एसपीओ2 के मामले में FireBoltt Cobra ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करती है। अब चलते हैं फटाफट कॉलिंग टेस्ट भी करके दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, और देखते हैं कॉलिंग के मामले में दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करती है। हेलो इमरान, क्या हाल है?
अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा, आवाज़ कैसी आ रही है मेरी, क्लियर आ रही है?
हाँ ठीक है एकदम।
आ, मैं ना वॉच से कॉल कर रहा था, वॉच आई थी मेरे पास फायर बोल्ट की, तो कॉलिंग टेस्ट कर रहा था मैं।
मुझे तो लग ही नहीं रहा कि तू व्हाट्सएप कॉल कर रहा है।
अच्छा, मतलब ऐसा नहीं लग रहा कि वॉच से कॉल कर रहा हूँ?
ना बिल्कुल क्लियर आवाज़ आ रही है।
चल बढ़िया है, मतलब कॉलिंग क्वालिटी काफ़ी सही है इस वॉच की। चल ठीक है, मैं बाद में करता हूँ बात, ठीक है?
हाँ। ठीक है।
Okay bye.
हेलो।
हाँ भाई, क्या हाल है? आवाज़ आ रही है?
हाँ हाँ आ रही है।
मेरे पास एक वॉच आई, उसका मैं कॉलिंग टेस्ट कर रहा था।
सही आ रही है आवाज तो।
अच्छा, बस यही पूछना था, मैं करता हूँ फिर देर से बात। दोनों की कॉलिंग क्लिप्स आप लोगों ने देख लिए, खुद भी आइडिया मिल गया होगा आप लोगों को। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ कि दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी आपको ज़्यादा बढ़िया लगी। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे FireBoltt Cobra ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करती है कॉलिंग क्वालिटी के मामले में, और सामने वाले की आवाज़ भी काफ़ी ज़्यादा लाउड आती है।
अब आते हैं कंक्लूजन पे और बात करते हैं दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच आप लोगों को लेनी चाहिए और कौन सी नहीं लेनी चाहिए। तो यार देखो, दोनों स्मार्ट वॉच का जो प्राइस है भी वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा, लेकिन फीचर्स के मामले में भी काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलता है। FireBoltt Cobra का जो अभी करंट प्राइस है वो है थर्टी फाइव हंड्रेड और अभी बोट आर्मर लॉन्च हुई है नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ में। बट ये इसका लॉन्च प्राइस है, बाद में ये स्मार्ट वॉच आप लोगों को पच्चीस सौ या फिर तीन हज़ार की देखने को मिलेगी। FireBoltt Cobra में आप लोगों को काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, इसके अलावा कैलकुलेटर जैसे फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। स्पोर्ट्स मोड में आप लोगों को हंड्रेड प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं और यहाँ पे कॉलिंग क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया निकल के आती है। प्लस यहाँ पे आप लोगों को बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया प्रोवाइड की गई कंपनी की तरफ से, क्योंकि स्मार्ट वॉच को हमने टेस्ट भी कर रखा है, इस पर बाइक भी चढ़ाई थी हमने। आप लोग पिछली वीडियो को भी जाके चेकआउट कर सकते हो जहाँ पे हमने इसको टेस्ट करके दिखाया है। तो डेफिनेटली आप लोग FireBoltt Cobra को चेकआउट कर सकते हो। दोनों स्मार्ट वॉच के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए, जाके चेकआउट भी कर सकते हो आप लोग। तो यार बस यही थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर देना। मैं मिलता हूँ आप लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।